Hello everyone, welcome back to my channel तो guys, जो हमारी आज की वीडियो है, वो बहुत ही special होने वाली है क्योंकि आज मैं बना दी हूँ Lower Himachalी Famous Traditional Dish Anklia Lower Himachal में इसको अलग-लग नाम से जाना जाता है हमारे मंडी डिस्टिक में इसको एंकलियां बोलते है कुछ लोग इसको चावल का चिल्ला भी बोलते है तो ठंड के मौसम में इसको खाने का अलगी मज़ा है वैसे हमारे निचे Lower Himachal में इसको जादा जो है वो दिवाली पे बनाया जाता है जब दिवाली का फेस्टिवल आता है तो जो हमारी Lower Himachal की जो में दिवाली पे डीश बनती है वो एंकलियां ज़रूर बनती है तो चलो आज मैं आपके साथ इसकी रेस्पी शेयर करो जब दुब दिवाली जब दो है अब मेरी डाल जो है वो तयार हो चुकी है, तो अब मैं एंकलियों की जो प्रोसेसिंग रही है, वो शुरू कर रही हूँ, तो सबसे पहले हमें लेना है चावल का आटा, चावल के आटे को हमने अच्छी तरह से छानना है, इसमें ना ही एनो एड करना है, ना ही बेकिंग पा पानी हमें एक साथ एड नहीं करना है, थोड़ो थोड़ो करके डालना है, इस तरह से, इसको हाथ से मिक्स करना, क्योंकि कर्ची है, बाक्की चीजों की help लोगे, तो रिस सही से मिक्स नहीं होगा, पानी और आटे को अच्छी तरह से मिक्स करना है इसमें हमें नमक एड नहीं करना है क्यूंकि बहुत सी लोग इसको दूद और शकर के साथ खाते है पहले हम तवे को अच्छी तरह से तेल के साथ ग्रीज करेंगे अब हम डालेंगे बैटर इस तरह से आपने तवे को घुमाना है जहां बीच में खाली स्पेस बच जाएगा हाथ से इस तरह से डालना है अब हमारी एंकली जो है वो एक साइड से पक चुकी है अब इसको दूसरी साइड को बदन लाए इस तरह से फिर दोनों साइड से पकाना है अब हमारी प्लेट जो है वो सब करने के लिए रेडी है तो आप देख रहे होंगे कीवी महाश्य जो फू करके खाने के लिए तयार है खाना है आपने कीवी हाँ तो खाओ इसकी शाइड कहना है यमी है यमी है